हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, राधे राधे। यहाँ बनी chabal ki roti, क्या आपने भी खाई है क्या chabal ki roti? तो ज़रूर बताइए कमेंट्स बॉक्स में। और यहाँ मेरी जो मम्मी है वहाँ पे गांव गई थी मैं घूमने के लिए, तो मुझे बहुत पसंद है chabal ki roti. तो मैं काफ़ी दिन बाद गई थी, तो मैंने बोला मम्मी से कि मम्मी मुझे chabal ki roti खानी है। तो यहाँ chabal ki roti बना रही है मम्मी मेरी। तो यहाँ पे ये आटा जो है वो लगा रही हैं और ऐसे लगता है चावल का आटा। और नॉर्मल मतलब जैसे हम गेहूं का लगाते हैं वैसे नहीं लगता है, ये ऐसे लगता है। तो यहाँ पे ये चावल का आटा लगा रही है मम्मी, आप लोग देख सकते हो। और बहुत आराम आराम से लगा रही हैं। और ये जब आटा लग जाएगा, मतलब कम कम पानी लग के ही आटा लगता है। अब इसको आटे को लोइयाँ बनाएंगी इसकी, और लोइयाँ बना के फिर देखना आप लोग इस टाइप से ये आटा चिपक गया है तो वो सब छुटा रही है। और यहाँ पे ये आटा वैसे गैस पे खाना बनता है, लेकिन मैंने बोला chule ki roti खानी है मुझे, तो चूल्हे पे बना रही हैं। यहाँ पे ये लोई बना रही हैं आराम आराम से। मुझसे तो रोटी बनती भी नहीं है इसकी। ये देखो आ, आराम आराम से रोटी बन रही है और थोड़ा सा पानी ले रही है। अब इसको हाथों पे लगा रही हैं और इसको देखो इस टाइप से आराम आराम से बनाते हैं इसको। और एकदम ये chabal ki roti खाने में इतनी टेस्टी लगती है। मैं पालक के साग से, आलू टमाटर की सब्जी से खाओ, बहुत ही यमी लगती है एकदम। तो मैंने इसको खाया था आलू मट-, उसकी आलू मटर टमाटर की सब्जी से, बहुत ही टेस्टी एकदम करारी करारी रोटी बनी थी। तो यहाँ पे देखो ये बना रही है मम्मी रोटी। अभी देखो इसको आराम आराम से बना रही है, टूटे नहीं ऐसी बनाती एकदम। और मेरी रोटी तो पचास जगह से टूट जाएगी अगर मैं बनाऊंगी तो। इतनी स-, मतलब एकदम बड़ी प्यारी लगती है देखने भी ये रोटी। और आप लोग देख सकते हैं और आप लोग भी ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये रोटी देखो कितनी सुंदर लग रही है ना एकदम देखने में, वाइट वाइट बहुत प्यारी लग रही है। ये डाल दी तवे पे। और यहाँ पे जो है कंडे को हटा रही हैं क्योंकि यहाँ रोटी सेकनी है घी में। ये कंडे को हटा दिया है। अब ये रोटी को एक तरफ से सिक गई थी तो ऊपर पलट दिया था। अब तभी मतलब चूल्हे में रख दिया इसको पकने के लिए। अब ये पकने वाली है एक तरफ से। बहुत अच्छे से सेकते हैं इसको, आराम आराम से, एकदम करारी करारी बनती है ना। तो दूसरी तरफ से सेक रहे हैं यहाँ पे, और दूसरी तरफ से भी सिक चुकी है हमारी रोटी। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है एकदम, वाओ, मुंह में पानी आ रहा है।